ऑईए आज कथा साहित्य में सुनिए थिन्दी साहित्य में अपना विशिस्ट स्थान रखने वाली लेखी का डॉक्टर पुषपा सक्सेना जी की लिखी कहानी डॉक्टर पुष्पा सक्सेना जी ने भोगोल और हिंदी में M.A. के साथ डॉक्टर हरिवन श्राय बच्चन का गत्य सहित्य विशे पर डॉक्टरेट की है इनकी कहानिया अंग्रेजी के अतरिक्त कई भारतिय भाशाओं में अनुवाद हो चुकी है मॉस्कोवा वशिंग्टन के कई विश्विध्यालियों में इनकी कहानिया पढ़ाई जा रही है तो आईए आज सुनते हैं इनकी लिखी एक कहानी जिसका शिर्शक है अंकिता अर्पित को स्कूल चाता देखते ही घरों से औरतें बहार निकलाई थी अर्पित के स्कूल का रास्ता उसके पुराने बंगले के सामने से होकर चाता था कहो बेटा तुम्हारी मम्मे वापिस आई या नहीं हाए हाए कैसे निर्दई मा थी बेटे का भी मुहु नहीं रहा मजे करने भाग गई अरे भगोडी कलंकनी के गम में इसके पापा ने जहर खाकर जान दे दी सबकी बातें सुनता हुआ अनुत्रित अर्पित रोता हुआ घर वापिस आ गया क्या हुआ मुन्हा स्कूल काहे नहीं गए प्यार से अर्पित के आंसु पूंचता रामुद रवित था हम स्कूल नहीं जाएंगे काका सब हम से मम्मी और पापा के बारे में कह रहे थे आसु फिर बह निकले अरे मुन्हा तुम लोगों की बातें काहे सुनते हो ठहरो हम तुम्हारे साथ चलते हैं देखे किसकी हिमत कुछ कहने की पड़ती है रामु ने आश्वस्त किया नहीं हमें स्कूल नहीं जाना है हथेली से बहते आसु पोंचता दस वर्ष का अरपित रो रहा था चलो हम फादर के पास चलते हैं वो तुम्हें बहादुर बच्चा कहते हैं न अपने पुराने बंगले से थोड़ी दूर पर एक मिश्णरी स्कूल में अरपित पढ़ता था स्कूल के प्रिंसिपल फादर जेम्स अरपित के हार्ट स्पैस्टिस्ट पापा डॉक्टर अमिच चंद्रा का बहुत सम्मान करते थे डॉक्टर चंद्रा स्कूल के विकास के लिए अनुदान तथा मैधावी और निर्धन बच्चों को छात्रविती भी देते थे अर्पित फादर जेम्स का प्रिये छात्र था अर्पित की मम्मी मोनिका स्कूल के कारेक्रमों में तो रुची नहीं लेती थी पर पुरसकार देने अवश्चे जाती थी अखबारों में अपनी फोटो देख कर उसे अपने रूप पर अभिमान होता था कलब और किटी पार्डीज ही उसकी दुनिया थी पती डॉक्टर चंद्रा को अपने मरीजों को नव जीवन देने की विस्तता के कारण मोनिका को साथ देना संभव नहीं था पर पत्नी की गतिविधियों से उन्हें कोई शिकायत नहीं होती रामु सोच में पड़ गया दस दिनों में उस नन्हे अर्पित की तो दुनिया ही उजड़ गई एक ही दिन में मा और पापा दोनों उसे अकेला छोड़ गए भला हो फादर जेम्स का जिनके हाथों अपने दुनारे बेटे को सौप कर अर्पित के पापा ने आँखे मुंदी थी पत्नी के अचानक हमेशा के लिए उन्हें और घर को छोड़ कर चले जाना वो सह नहीं सके थे मृत्यू के पहले वकील को बुला कर अपनी वसियत करके फादर जेम्स को सारी संपत्ती और धन राशी का ट्रस्टी बना दिया था फादर और डॉक्टर चंद्रा के डॉक्टर मित्र बोस बाबु की धीमी बातों से जहर खानिट जैसी बात बाहर खड़े रामू ने सुनी थी अंतिम संसकार भी तुरंत कर दिया गया था मोनिका का भी इंतजार नहीं किया गया अर्पित का रोना सुनते रामू का कलिज़ा फटा जा रहा था उतने बड़े बंगले में अकेला अर्पित कैसे रह पाएगा फादर जेम्स ने अर्पित को अपने घर में रखने का ही निर्णे लिया था आज से तुम मेरे ब्रेव बेटे हो अर्पित मेरे साथ तुम्हें अपनी नई जिन्दगी शुरू करनी है अपने पापा की तरहा नामी डॉक्टर बन कर उनके सपने पूरे करने है नहीं हम कुछ नहीं कर सकते हमें पापा के साथ रहना है आसों का सेला बह निकला तुम्हारे पापा को गौड ने अपने पस बुला लिया है वहां उनकी जरूरत थी अब तुम्हें बहाद्रू लड़के की तरहां से जिंदगी जीनी है अगर तुम रोगे तो तुम्हारे पापा को दुख होगा तुम्हारे साथ तुम्हारे रामु काका और मैं रहूँगा प्यार से अर्पित के सिर पर हाथ फेड़ते फादर ने समझाया फादर पापा ने जहर क्यों खाया मुझे क्यों नहीं बताया अर्पित ने भी पोस अंकल और फादर की बातें सुन ली थी अभी तुम बहुत छोटे हो इस बारे में हम बात में बात करेंगे अब सब कुछ भूल कर तुम्हें पढ़ाई में मन लगाना है इसी से तुम्हारे पापा को खुशी मिलेगी पढ़ाई को अपना सच्चा दोस्त बना लो अर्पित फादर के घर का एक हिस्सा रामू और अर्पित के लिए काफी था अपने कमरे का सामान समेठते अर्पित की आँखों के सामने से दस वर्षों का हितिहास चूट रहा था रामू और फादर जेम्स ही अब उसका परिवार था पापा तो अनाथाले में पले थे और मम्मी के किसी भी रिष्टेदार के बारे में कभी नहीं सुना वो अपने स्वतेली मा से हमेशा के लिए रिष्टा तोड़ कर पापा के साथ आ गई थी अर्पित मा पापा की अपने चोटी सी दुनिया में कितना खुश था अर्पित को अपने पापा बहुत अच्छे लगते थे अपने वेस्टता के बावजूद अर्पित के लिए वो समय निकाल ही लेते थे उसके साथ उसके स्कूल और उसके दोस्तों के बारे में जानकरी लेते हुए वो खूब मजा लेते सच तो यह है उस समय वो एक गंभी डॉक्टर नहीं उसके साथ बच्चा बन जाते थे अर्पित के लिए अच्छी किताबें और दिमागे खिलोने वही लाते थे मम्मे की अतिव्यस्त दुनिया में अर्पित को अपने लिए जाधा जगह नहीं मिलती थी घर के पुराने विश्वस्त सेवक रामू पर अर्पित का दायत्व होता और वो सच्चे मन से अर्पित को प्यार करता लंदन से डॉक्टर चंद्रा के मित्र हरीश के आने से घर में खूब रौनक हो गई मेडिकल कॉलेज में पढ़ते हुए हरीश और डॉक्टर चंद्रा की अच्छे मित्रता हो गई थी हरीश सौभाव से चंचल था और डॉक्टर चंद्रा गंभीर सौभाव के थे पढ़ाई के मुकाबले हरीश का ध्यान लड़कियों से दोस्ती करने में ज्यादा लगता था स्नेही और उदार डॉक्टर चंद्रा उसे छोटे भाई की तरहां प्यार करते सच्चाई तो यह थी उन्ही के कारण हरीश एक्जाम्स में पास होता गया और पहला चांस मिलते ही लंदन चला गया डॉक्टर चंद्रा ने अपने देश में रहकर जरूरत मंद लोगों की सेवा का निर्ने लिया था वाउ भावी तुम्हे तुम्हे भावी कहे ही नहीं सकता यू लुक सो यंग एंड ब्यूटिफुल तुम्हे तो मोना डार्लिंग कहना ठीक रहेगा क्यों आमित भाई आपको तो कोई एतराज नहीं है शरार्ती मुसकान के साथ मोनिका को देखते हुए हरिश बोला बिल्कुल नहीं पर तेरी शरार्ते अभी गई नहीं अब शादी कर डाल सुना है अभी भी लड़कियों से फ्लर्ट करता है डॉक्टर आमित ने प्यार से कहा ये बात तो आपने ठीक सुनी है पर अभी तक मोना डार्लिंग जैसी खूबसूरत कोई लड़की ही नहीं मिली है मोनिका पर नजर जमाए चेहरे पर फिर शरारा थी अब रहने दे मोनिका का दिमाग मत खराब कर लंदन में क्या सुन्दर लड़कियों की कमी है जानी दो हरीश तुम्हारे भाई साहब के पास सुन्दरता देखने पर रखने का वक्त ही कहा है इन्हें तो बस दूसरों के दिल चीरने में मसा आता है मोनिका ने व्यंग किया वैसे इसी काम के लिए हमारे टॉक्टर अमिच चंदरा जी लंदन तक में मशूर है हरीश मुस्कुराया आप तो अपने भाई की तारिफ करेंगे ही मुझसे पूछिए मेरी कितनी बोरिंग लाइफ है हरीश ओ नो हरीश मुझे सब हैरी कहते है अब तो हरीश किसी दूसरे का नाम लगता है वैसे जब तक यहां हूँ आपको एक मिनट के लिए भी बोर नहीं होने दूगा ये मेरा वादा है मुझे तो आज ही पता लगा तुम्हारी लाइफ पोरिंग है तुम्हे तो हमेशा अपनी जिन्दगी एंजॉय ही करते दिखा है डॉक्टर अमित के चहरे पर विसमे था तब ही स्कूल से वापिस आए अर्पित को देख हरीश ने खुशी से कहा अरे ये हमारा अर्पित हीरो है इतना बड़ा हो गया पिछली बार तो फोन पर ठीक से बात भी नहीं कर पाता था तो हीरो अपने हैरी अंकल को अपना शहर घुमाओगे जी अंकल छोटा सा जवाब देकर अर्पित अपने कमरे की तरफ चल दिया अरे अभी तो हमारी ठीक से बात भी नहीं हुई और जनाब चल दिये हरीश ने कहा अपने पापा पर गया है उनकी ही तरह सीरियस रहता है बस किताबें ही इसकी दोस्त है रूखे स्वर में मोनिका पुली जब से हैरी घर आया था घर में जैसे खुशी का तियोहार साथ लाया था अब मोनिका को कलब अकेले नहीं जाना पड़ता मोनिका के डांस पार्टनर के रूप में हैरी अपने आलावा किसी और को चांस ही नहीं देता देर रात तक दोनों कलबों की शान बढ़ाते मोनिका की प्रतिक्षा करते डॉक्टर अमित ने अगर कुछ ठीक नहीं भी महसूस किया तो उसे बस अपने मन तक ही सीमित रखा अरपित सोच था उसकी मम्मे हैरी अंकल के साथ कितने खुश रहती हैं अंकल की हर बात पर कितना हस्ती हैं पर पापा के साथ थोड़ी ही देर में किसी छोटी सी बात पर नाराज हो जाती हैं पापा मम्मी की नाराज़की को कितनी आसानी से सहचाते हैं कभी कभी उसे मम्मी पर बहुत गुस्सा आता पर अपने लिए पापा का प्यार सब भुला देता दिन बीट रहे थे, एक रात उसने पापा को मम्मी से कहते सुना तुम्हें अपने पर कंट्रोल रखना चाहिए मोनिका कल रात तुम इतना जाधा ड्रिंक करके आई थी कि अगर मैं ना संभालता तो तुम हरीश के साथ उसके बिस्तर पर ही सो जाती वो क्या सोचता, ओ, I don't care, तुम इतने पुराने खयालों वाले इंसान हो तुम क्या जानो, ड्रिंक मुझे किस दुनिया में ले जाता है हवा में उड़ती हूँ, पर तुम्हें मेरी खुशी सहन नहीं होती लड़कडाती आवाज में मोनिका बोली तुम नहीं जानती, शराब तुम्हारी सेहत के लिए अच्छी चीज नहीं है अपने बेटे का तो खयाल रखो, उसके लिए तुम्हारे पस वक्त ही नहीं रहता कितना अकेला हो गया है फादर जेम्स उसके लिए बहुत कंसर्ण है उन्हें लगता है, आजकल वो कुछ परेशान सा रहता है अर्पित सिर्फ मेरा ही बेटा नहीं है, तुम्हारी भी जिम्मेदारी है वैसे उसके लिए क्या कमी है? कमरे में टीवी, वीडियो गेम्स है अगर फादर को इतनी ही परवाहा है तो अर्पित को अपने साथ क्यों नहीं रख लेते? उनके पास तो बड़ा घर है और अकेले ही रहते हैं आप सोने दो मोनिका ने बात खत्म कर दी अर्पित जैसे डर सा गया यह सच था फादर उसे बहुत प्यार करते हैं पर अपने घर से अलग होने की बात उसे अच्छी नहीं लगी पर अगर कभी ऐसा हो गया तो नहीं, वो अपने पापा को छोड़ कर कहीं नहीं जाएगा बचपन से उसकी देख रेक रामु काका करते आ रहे हैं वो उनके साथ अपने मन की बातें आसानी से कर लेता है उस रात अर्पित को डरावने सपने चकाती रहे दिन पंख लगा कर उड़ रहे थे मम्मी घर में कम चाचा के साथ बाहर साथा रहती अचानक एक दिन स्कूल से वापिस आया अर्पित घर में पसरे सनाटे से चौंक गया रामु काका भी बरामदे में चुपचा पैठे थे पापा का कमरा बंद था इस वक्त तो पापा हॉस्पिटल में होते हैं क्या बात है रामु काका मम्मी कहा है क्या पापा आज हॉस्पिटल नहीं गए क्या बताएं बेटा, बहुत कड़बड हो गई, तुम्हारी मम्मी भाग गई, मेरा मतलब चली गई, तुम चलो, खाना खालो, अपने पापा को भी बुला लो, उन्होंने भी खाना नहीं खाया, रामु की आवास में दुख था, अर्पित को जैसे किसी अन्होनी का आभास हो देख, अर्पित तर गया, क्या हुआ पापा, आप हॉस्पिटल क्यों नहीं गए, खाना भी नहीं खाया, कुछ नहीं बेटा, आज भोग नहीं है, तुम खालो, मुझे कुछ जरूरी काम करने है, पापा, रामु काका कह रहे है, मम्मी हैरी अंकल के साथ चली गई, मम्मी क क्यों चली गई, क्या मम्मी के साथ आपकी लडाई हुई थी, वो वापिस का पाएंगी, अर्पित रुआसा था, पता नहीं, कहकर डॉक्टर चंदरा चुप हो गए, हम मम्मी के बिना कैसे रहेंगे, तू तो मेरा पहादूर बेटा है, ये लेटर फादर जेम्स को दे दे वो सब समभाल लेंगे, हमेशा उनका कहना मानना, वो तुझे अपने बेटे की तरह प्यार करते हैं, डॉक्टर अमित ने एक लिफाफा अर्पित को थमा दिया, क्या आप कहीं जा रहे हैं, हम आपके बिना नहीं रह सकते, मम्मी भी नहीं है, अर्पित जोर से रो पड़ा बहादूर बच्चे ऐसे नहीं रोते, हमेशा हिम्मत से काम करना, अच्छा अब तुम जाओ, मुझे वकील अंकल से बात करनी है, अर्पित के सिर पर प्यार से हाथ फेर उसके पापा ने उसे भेज दिया, परिशान अर्पित पापा की अजीब बाते नहीं समझ पाया, वे उसे फादर जेम्स की बात मानने को क्यों कह रहे थे, मम्मे के बिना घर कितना सुना लग रहा था, हालान की वे उसे जादा वक्त नहीं देती थी, पर उनका घर में होना उसे साहस देता था, रोते हुए ना जाने कब आंक लग गई, रामु काका ने जगजोर कर चकाया था उठो भाईया, गजब हो गया, मालिक चले गए, डॉक्टर साहब कह रहे हैं, दिल का दौरा पड़ा था, वो बचा नहीं सके, रामु रू रहा था, अर्पित बिस्तर छोड, पापा की कमरे की दरब भागा था, डॉक्टर बोस अंकल और फादर जेम्स धीमे धीमे बाते क बातों से अर्पित को पापा के जहर खाने जैसी कोई बात सुनाई दी थी, पर बोस अंकल ने कहा, पापा को दिल का दौरा पड़ा था, सच क्या था, अर्पित की समझ के पाहर था, अर्पित स्थब्द रह गया, सदमे की वजहा से आंसु गले में ही फज गए, शहर में प अर्पित को पागल सा कर दिया, पापा को मुखागनी देता अर्पित बिलक पड़ा था, लंदन के पते पर मोनिका और हैरी नहीं मिल सके थे, उनकी खोज करने का कोई जरिया भी नहीं मिल रहा था, आसु पोंच कर द्रिड आवाज में अर्पित ने सब के असमंजस को दू अर्पित जोर से रो पड़ा, अचानक उसे याद आया, पापा ने उसे उन्हें लेटर देने को कहा था, लेटर पड़ते फादर जेम्स कमभीर हो गए, डोंट वरी माई चाइल्ड, आज से तू मेरा बेटा है, हम दोनों साथ रहेंगे, फादर अब हम इस खर में नहीं र दिखा है, जब तुम 18 साल के हो जाओगे, तब तुम उनकी सारी संपत्ती और कैश के हकदार होगे, मुझे उन्होंने तुम्हारा अभिवावक और ट्रस्टी पनाया है, अभी ये बातें तुम नहीं समझ सकोगे, मुझ पर यकीन रखना बेटे, वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा, उनकी आवाज में प्यार और करुना थी, अपने घर से विदा होते, अरपित की आँखों के सामने ना जाने कितने चितर उभर रहे थे, यादें आसूं में बेह निकली, अपना कमरा छोड़ता अरपित एक एक चीज़ को भीगी आँखों से समेट रहा था, पादर जेम्स जानते थे, अरपित उनके साथ कितना जुड़ा हुआ था, अरपित समझ नहीं पा रहा था, अभी कुछ दिन पहले, रोजी की मम्मे, रोजी के पापा को तलाग देकर चली गई, पर ये बात, रोजी के पापा और दूसरों ने सोभाविक रूप से ली थी, मम्मी ऐसे क्यों चुपचा भाग गई, हाँ, रामो काका ने यही तो कहा था, दिन बीतने लगे, फादर जेम्स कास नहें, अरपित के दुखों पर मरहम का काम कर रहा था, वैसे भी दुख भुलाने के लिए समय ही सब का सहायक बनता है, पढ़ाई में तो अरपित पहले ही बहुत अच्छा था, अब फादर की गईडेंस और अपना दुख भुलाने के लिए पढ़ाई ही उसकी साथी थी, लेकिन सहनोभुति जताने के बहाने, लोगों की बातें उसे तिल मिला देती, मा के लिए मन में कहरा आक्रोश उभरता, पर उसे कहां, किस के सामने निकाल पाता, कभी सोचता, पापा ने आत्महत्या क्यों की, कम से कम वो तो उसके साथ रहते, अरपित को क्यों भूल गए, उसी अकेला छोड़ गए, अरपित अब अंतरमुखी हो गया था, एक दिन पादर ने कहा, अरपित, माई चाइल्ड, तुम्हारी मम्मे तुमसे मिलने जाती है, बेटिंग रूम में तुम्हारे अंकल के साथ तुम्हारा इंतजार कर रही है, नहीं, कभी नहीं, वो मेरी माँ नहीं है, मैं उनसे नहीं मिलूंगा, ना उनके साथ लंदन जाऊंगा, अरपित की आखे जल रही थी, हाथ की मुठियां भिच गई थी, तभी मोनि का उसकी आवाद सुनकर कमरे में आ गई, अरपित से कहना चाहा, अरपित बेटे, तुम यहां अकेले कैसे रहोगे, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारी माँ हूँ, नहीं, तुम मेरी माँ नहीं हो, तुमने पापा को मारा है, यहां से चली जाओ, मुझे फादर के साथ रहना ह रोता हुआ अरपित, मोनिका को स्थब्द छोड़कर वहां से चला गया, उनके जाने के बाद, अरपित ने फादर से कहा था, प्लीज फादर, उन्हें मेरा कोई समाचार नहीं दीजेगा, मेरा उनसे कोई संबंध नहीं है, ठीक है, मैं तुम्हारे मन की बात समस्ता हूँ ऐसा ही होगा, पर अगर कभी तुम्हारा मन बदले, तो मुझे बता देना, मेरे पास तुम्हारी मा अपना पता छोड़ गई है, उसे आशा है, एक दिन तुम उसे जरूर माफ करोगे, फादर ने प्रॉमिस किया, दिन, महीने और साल बीटते गए, अरपित ने अकेले पन को अपना लिया था, मित्रों में बस उसकी पुस्तकें, फादर जेम्स और रामो ही उसके साथ ही थे, उसकी गंभीरता किसी को भी उसके पास आने से रोकती रही, अरपित को बार्मी कक्षा में सर्व प्रथम स्थान मिला, उसकी पीट ठोगते फादर ने पूछा, अरपित अब तुम्हें डिसाइड करना है, आगे तुम क्या करना चाहते हो, फादर मुझे पापा का सपना पूरा करना है, वी मुझे डॉक्टर बनाना चाहते थे, मैं भी उनकी तरहां हार्ट स्पेस्लिस्ट बनना चाहता हूँ, द्रिड आवाज में अरपित ने अपना लक्षे पता दिया, मुझे खुशी है, तुम अपने पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, मुझे पूरा यकीन है, तुम्हें सफलता मिलेगी, फादर ने विश्टवास के साथ उसका होसला बढ़ाया, मेडिकल कॉलेज में एडमीशन की कोई समस्या ही नहीं थी, एंटरिंस एक् धन और संपत्ति चोड़ गए है, अब तुम जिस तरहां चाहो, इसका उप्योग कर सकते हो, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरे घर और धन से अनात बच्चों का जिवन बना दीजिए, ऐसा करने से पापा की आत्मा को खुशी मिलेगी, तुम अपने पापा के सच्चे करते, उसके साथ ही भी उसकी योगिता से प्रभावित थे, दिन महीने साल पीतने लगे, और पी तब मेडिकल के फाइनल एर में पहुँच गया था, तभी एक दिन एक नई लड़की ने क्लास में प्रिवेश लिया था, प्रोफेसर अभी नहीं आये थे, लड़की ने क्ल की वज़ा से मेडिसिन कर रही हूँ, पापा की पाकिस्तान के उच्चा योग में पोस्टिंग की वज़ा से आपके शहर में आई हूँ, इस शहर से पुराना रिष्टा रहा है, कॉलेश में देर से आई हूँ, आपकी हेल्प चाहिए, चेहरे पर मीठी मुस्कान थी, आप अंकिता ने अपने बैठने के लिए निगाह दोड़ाई, अर्पित के साथ खाली जगह देखकर अंकिता नी संकोच अर्पित के पास चकर बैठ गई, अर्पित हलके संकोच के साथ थोड़ा और सिमट कया, पीछे से रजत ने रिमाग दिया, वा, क्या जगह चुनी है, तारीफ लायक तो कुछ नहीं है, बस अर्पित हूँ, हाँ, किसी की भी हेल्प करना मेरा फर्ज है, अर्पित आप ही हर बैच के टॉपर हैं, तब तो तारीफ लायक हुए ना, फर्ज निभाने के लिए तहे दिल से शुक्रिया, वैसे हम लखनों के हैं, हमारी बातों में लखनवी अंदास तो होना ही चाहिए, वो मुस्कुरा दी, घर वापिस आया अर्पित, अंकिता की बेबाग बातों को सोच कर मुस्कुरा दिया, ये भी क्या बताने की बात थी, कि वो हिरोईन बनना चाहती थी, वैसे शायद वो एक अच्छी हिरोईन बन सकती थी, अचान पहले दिन की तरहां ही, आज भी वो निसंगोच अर्पित के पास बैठ गई, अचानक अर्पित की फाइल पर उसकी लिखाई देख कर कह बैठी, आपकी लिखाई बहुत अच्छी है, हालां की डॉक्टर सबने खराब लिखाई के लिए मशूर होते हैं, ऐसी कोई बात नह पहरा अब साथ पून था, ओ, सौरी, आपकी माँ आपके साथ रहती है, मेरी कोई माँ नहीं है, फादर जेम्स ही मेरे सब कुछ है, अचानक जैसे उसके चेहरे पर आक्रोश आ गया, माफ कीजिएगा, आप शायद किसी वज़ा से परेशान है, क्या हम दोनों दोस्त बन सक सकते हैं, मेरी किसी के साथ ना दोस्ती है, ना दुश्मनी, हम क्लास के साथ ही है, क्या इतना ही काफी नहीं है, अर्पित ने रूखी आवाज में कहा, ये बात आप जैसे जीनियस के लिए भले ही काफी हो, पर हमें तो दोस्त के बिना जिंदगी ही पेगानी लगती है, मीठी मुसकान खेली थी, ये बेंच मेरी प्रॉपर्टी नहीं है, जहां जी चाहे बैठ सकती है, आप लड़कियों से दोस्ती क्यों नहीं कर लेती, कहकर अर्पित चुप हो गया, हमें लगता है कि लड़कियां शायद हमें पसंद नहीं करती, उन्हें लगता है हम पढ़ हम टॉपर भले ही नहीं है, पर हमेशा फस्ट डिविजनर रहे हैं, उसके सुन्दर मुख पर हलका सा गर्व छलकाया, प्रोफेसर कुमार के हाते ही क्लास में शान्ती चा गई, अगले दिन अंकिता बड़े आराम से अर्पित के साथ बेंच पर पैट गई, अब जबकि ये बेंच जगहा आपकी प्रोपर्टी नहीं है, तो इस जगहा पर अपना अधिकार जमा सकती हूँ, कोई अब्जेक्शन तो नहीं है, शरार्ती मुस्कान चहरे को और कमनिये बना गई थी, अच्छा हो, आप लड़कियों के साथ पैठा कीजिए, मुझे परेशान करने की ज पुस्ती ना सही, दुश्मनी भी तो नहीं है, इतना ही काफी है, कल प्रोफेसर कुमार के लेक्शर के कुछ नोट्स शूट गए थे, आज अपने नोट्स देने होंगी, अधिकार से अंकिता ने कहा, अगर क्लास में ध्यान से नोट्स नहीं ले सकती, तो अच्छा हो, फि हम साथी हैं, फिर एक दूसरे को तुम ही कहना ठीक है, साथियों को आप कहना बड़ा फॉर्मल सा लगता है, मेरे पास बेकार की बातों के लिए वक्त नहीं है, एक सच और जान लो, मुझे अकेले रहने की आदत है, किसी का साथ नहीं चाहिए, कड़ी आवास में अर्पित मत करना, सपाट आवास में उसने कहा, अंकिता जैसे उसके कठोर चहरे से डर गई, क्या है अर्पित की जिंदगी का सच, कुछ ही दिनों में, अंकिता अर्पित के रूखे बरताव के होते हुए भी उसमें रूची लेने लगी थी, उसकी कंभीरता और तेजस्विता ने उ सुरक्षित है, एक दिन क्लास के बाद बारिश होने लगी थी, अंकिता बारिश से बे परवहा हलकी बूंदों का आनंद लेती, होस्टल के लिए पैदल ही चल दी, साइकिल पर जा रहे दो लड़कों को यह नजारा देख मस्ती करने की सुझी, साइकिल से उतर कर अंकिता क दाए बाएं चलते हुए, कुछ उल्टे सिधे रिमाक्स देने की हिमाकत कर बैठे, अंकिता ने रुक कर एक की कमीज का कॉलर पकड़, उसके चहरे पर जोर का तमाचा लगा कर शांती से कहा, चल तेरी साइकिल पर तेरे घर चलती हूँ, घर में मा बहन तो होंगी, इस मौ रहे लोगों का इस द्रिश्य ने अच्छा मनरणजन किया, साथ की लड़कियों ने भी अंकिता के साहस की तारिफ की थी, तुम्हारी हिम्मत से हमें भी साहस मिला है, हमें भी ऐसे ही इन जैसों को तुम्हारी ही तरह ठीक करना चाहिए, ऐसे गुंडों की वजह से हमारा अ प्रोफेसरों के साथ वाड के मरीजों की केस हिस्ट्री और रिपोर्ट देखना और समझना होता था, अक्सर वाड के राउंड के समय अंकिता भी अर्पित के साथ होती, अर्पित की जानकारी और उसके उत्तर प्रोफेसरों को प्रभावित करते, उसकी बनाई पेशेंट् प्रोफेसर कांथ दूसरे स्टूडेंट्स के सामने अर्पित की तारिफ करते हुए कहते मुझे पूरा यकीन है अर्पित एक दिन बहुत सफल कार्डियोलोजिस्ट पनेगा एक दिन एक बच्चे को बैट पर अकेले रोता देख अंकिता बच्चे के पास जाकर प्यार से बोली क्या हुआ क्यों रो रहे हो अच्छे बच्चे ऐसे नहीं रोते क्या मम्मी की याद आ रही है हो सकता है इसे मा की याद नहीं बलकि उससे जुड़ी कोई दुखत बात याद आ रही हो अजीब स्वर में अर्पित ने कहा कमाल करते हो भला मा से जुड़ी कोई बात तकलिफ कैसे दे सकती है अंकिता विसमित थी कभी कभी कोई ऐसी बात बच्चे की जिंदगी ही खत्म कर देती है तुम नहीं समझोगी अंकिता सोच में पड़ गई क्या रहसे है जिसने अर्पित को इतना कटू बना दिया है फादर जेम्स के पास से वो रहसे पता करना होगा एक दिन अचानक अंकिता को अपने सामने आया देखकर फादर चौंक गए यस माई डियर तुम्ही क्या कहना है क्या कोई परिशानी है प्यार से फादर ने पूछा अपना परिशे देकर अंकिता ने सीथे शब्दों में कहा था फादर आपका बेटा अर्पित एक जीनियस है पर वो सामाने लड़कों जैसा नहीं है ऐसा लगता है जैसे उसके मन में कोई गहरा दुख छिपा हुआ है हमें उसके साथ हमदर्दी है क्या आप बताएंगे वो ऐसा क्यों है आशापून द्रिष्टी फादर के चेहरे पर निपद थी तुम मर्पित को कब से जानती हो अभी कुछ महीने ही हुए है पर ऐसा लगता है मानों बहुत पहले से जानती हूँ कुछ और समय बीदने दो शायद उसे जान सको इतनी जल्दी किसी को जान पाना संभव नहीं होता हमारा मानना है किसी के साथ कुछ समय का परिचे भी वर्ष्व पुराना सा लगता है अंकिता की आवाज में विश्वास था शायद तुम ठीक कहती हो मुझे खुशी है तुम अर्पित को जानना चाहती हो इसके लिए इंतसार करो अगर कभी उसके दिल के पास जा सकी तो वो खुद तुम्हे सब बता सकेगा अगर तुम उसकी सच्ची दोस्त बन सकी तो मुझे भी खुशी होगी अब मेरी प्रियर का समय हो रहा है गौड प्लेस यू फादर चले गए बाहर निकल रही अंकीता का सामना रामू से हो गया तुम कौन हो बेटी किससे मिलने आई थी स्नेहे से रामू ने पूछा क्या आप इसी घर में रहते हैं हम फादर के पास आये थे अंकीता ने आदर से चवाब दिया हाँ हम और मुन्ना मतलब अरपित बेटा इसी घर में रहते हैं आप अरपित के साथ कब से रहते हैं हम अरपित के दोस्त हैं उनके साथ पढ़ते हैं अरे हमने ही तो पांच बरस के मुन्ना को पाल पोस कर इतना बड़ा किया है तुम मुन्ना की दोस्त हो अब तुम्हें ऐसे वापिस नहीं जाने देंगे आओ, कुछ खा पी कर जाना ठीक है काका घर भीतर से सुविवस्थित था एक कुर्सी पर बैठ अंकीता निरामु से वही सावाल दोहराया जिसका उत्तर बुरा हो उस हरीश का जिसने इस घर को आग लगा दी और हमारे मुन्ना को अनाथ बना दिया दुखी स्वर में रामु ने कहा ऐसा क्या हुआ काका आप हम पर भरोसा रखिए हम आपकी बेटी जैसे हैं हम मुन्ना का दुख दूर करना चाहते हैं उसे जिन्दगी में खुशियां देना चाहते हैं इसी लिए हम फादर से बात करने आये थे आपके साथ हमारी बातों के बारे में अर्पित को कुछ मत बताईएगा अगर तुम सच कह रही हो तो हम तुम्हें पूरी बात बताते हैं बेटी रामू ने अर्पित की मा के घर छोड़ कर जाने और पिता की मृत्यू की कहानी सुनाते हुए कई बार पनियाई आखें अपनी धोती की खूंट से पूँची अंकिता चायका से पलेते हुए रामू की बातें सुन रही थी दस वर्ष के बालक के असहन्य दुख की कलपना से उसके नयन भी भाराए जानती हो बेटी दस बरस का मुन्ना एक और माबाप के बिछोह का दुख सहरहा था दूसरी तरफ लोगों के तानों ने उसका दिल छलने कर दिया वो उस दिन के बात से हमेशा के लिए हसना भूल गया अब आप परेशान ना हूँ अर्पित को फिर हसाने और खुश करने की अब मेरी सिम्मेदारी है लोटते हुए रामू के पाउं चोकर उन्हें विस्मित कर दिया खुश रहो बेटी अबाती रहना तुमने इस बुढ़े को नई जिंदगी दिया उस दिन के बाद से अंकिता अर्पित के साथ और भी अपनापन महसूस करने लगी अपना ज़ादा से ज़ादा समय अर्पित के साथ बिताना उसे अच्छा लगता कठिन से कठिन काम और सवाल अर्पित अपनी तीवर मेधा से जिस आसानी से पूरा कर लेता वो अंकिता को चमित्रित करता अंकिता के कोशिश रहती वो अर्पित के साथ सीरियस बातों की जगा खुशकवार बातें करती रहे जो अर्पित का मूट बदल सकें उसके परिहास अक्सर अर्पित को मुस्कुराने को विवश कर देते ताजुब की बात यह थी कि अब अर्पित भी अंकिता के साथ सहच होने लगा था कभी-कभी उसकी शरार्थी बातों पर उसके ओठों पर हल्की मुस्कान आ जाती कि योजना के आधार पर कॉलेज के विध्यार्थियों द्वारा टिकट बेच कर अनारकली नाटक का मंचन करने का निर्ने लिया गया था सर्व सम्मती से अंकिता को अनारकली के रोल के लिए चुना गया था अंकिता ने अर्पित से सलीम का रोल निपाने का बहुत अनुरोद किया पर अर्पित ने कड़ाई से कह दिया नहीं यह संभव है तुम्हें जो करना है करो मुझे इन जंजटों में खीजने की कोशिश मत करना अन्ततहा नरेन को सलीम के रोल के लिए चुना गया नरेन इस सौभाग्य से बेहत प्रसन था ठीक है अर्पित पर कल संडे की चुटी है हम तुम्हारे साथ कॉलेज के स्टेज पर रिहरसल करेंगे अकेले खाली स्टेज पर रिहरसल करना ठीक नहीं होगा तुम बस खड़े रहना आखिर ये नाटक एक अच्छे उदिश्य के लिए किया जा रहा है कॉलेज के प्रती तुम्हारा भी तो कुछ दायत्व है अंकिता ने जोर दिया ठीक है इतनी मदद के लिए आ जाऊंगा अर्पित ने हामी भर दी ठीक समय पर अर्पित स्टेज पर पहुँच गया अंकिता ने उसके हाथ में नाटक की स्क्रिप्ट दे कर कहा अनारकली यानि जब मेरे डायलोग के बाद सलीम का रोल आए तो तुम पढ़कर बोल देना चलो अब रिहरसल शुरू करते हैं अंकिता ने अपने डायलोग शुरू किये ओख मेरे शहजादे आपके देदार की आर्जू में इस कनीज की जान अटकी हुई है वरना इतना बोल कर अंकिता रुख गई अर्पित की तरफ स्क्रिप्ट बढ़ा कर कहा अर्पित तुम्हें शहजादे सलीम का रोल यहां से पढ़कर कहना है ऐसा ना कहो मेरी जान ये क्या पकवास है तुमने आने को कहा था इसका मतलब ये नहीं कि मैं नाटक करूँगा अर्पित आक्रोश में आ गया था नाराज क्यों होते हो मेरे शहजादे ये नाचीज तो आप पर कुर्बान है अंकिता हस रही थी मैं जा रहा हूँ याद रखो मुझे ऐसे मजाग पसंद नहीं है अर्पित ने नाराजगी से कहा किसने कहा ये मजाग है तुम तो मेरे सलीम बन चुके हो अर्पित सच पता नहीं कब और कैसे हम तुम्हें चाहने लगे हैं तुम्हारी गंभीरता, तेजस्विता, मेधा ने आक्रिस्ट किया और तुम हमारी चाहत बन गए अंकिता ने गंभीरता से कहा ये कैसी बातें कर रही हो मुझे नाठकों की भाषा बिल्कुल पसंद नहीं अगर मेरा अतीत जान पाती तो मुझसे नफरत करती बात कहते हुए अर्पित जैसे कहीं खोसा गया हम अतीत में नहीं वर्तमान में जीते हैं जानते हो अतीत को भूतकाल कहा जाता है यानि उसे भूलने में ही जीवन है तुम्हारा अतीत कुछ भी रहा हो अब तुम मेरे परतमान और भविश्य हो हम दोनों मिलकर इसे खुशियों से भर देंगे नफरत तो हमारे बीच सांस ले ही नहीं सकती अंकिता ने विश्वास से कहा तुम एक लड़की हो ऐसी बातें किसी अच्छी लड़की को शोभा नहीं देती अर्पित ने नाराजगी से कहा हम आज की लड़की हैं साफ दिल के हैं और सच्ची बात कहने में जरा भी नहीं ही चकते हम तुम्हें प्यार करने लगे हैं ये सच्चाई है वैसे हमारे सौभाव के पारे में इतना तो तुम जान ही चुके हो मेरी प्यार शब्द बर आस्था नहीं है उस पर विश्वास करना मुर्खता है अगर प्यार में शक्ति होती तो मेरी मा मेरे इतना प्यार करने वाले पापा को छोड़ कर किसी और के साथ क्यों जाती अरपित अचानक अपने जीवन का कड़वा सच कह गया सिर्फ इसी लिए तुम्हारा प्यार से विश्वास उठ गया है क्योंकि तुम्हारी मा ने अपनी मन पसंद जीने की रहा चुन ली एक बात पताओ, एक विवाहित पुरुष किसी पराई इस्त्री के साथ विवाहित तर समंद बनाए रख सकता है जब पत्नी से मन भर जाए, उसी छोड़ कर दूसरा विवाहा कर सकता है तो एक इस्त्री अपना मन पसंद साथी क्यों नहीं चुन सकती अंकिता ने अर्पित से सवाल किया तुम नहीं जानती, पापा उन्हें कितना प्यार करते थे पापा ने मम्मी की किसी बात की कभी शिकायत नहीं की फिर भी मम्मी उन्हें आत्महत्या करने को छोड़ गई एक कड़वा सची है है कि तुम्हारे पापा स्वार्थी और कायर थे उनका एहम सबसे उपर था वरना अपने दस साल के बेटे के बारे में कुछ नहीं सोचा समाज में अपने अपमान की बात तो सोची पर मासूम बेटे को भुला कर स्वैम आत्महत्या करके मुक्त हो गए अगर संभव हो मेरी बातों को शांती से सोचना कुछ तेजी से अंकिता ने अपनी बात कही तुम जो कह रही हो ये सच नहीं है मेरे पापा कायर और स्वार्थी नहीं थे अर्पित बेचैन हो उठा तुम जो सोचते हो सोचो मेरी सोच अलग है खैर तुम्हारे मन से तुम्हारे पापा की छवी धुमिल नहीं करना चाहती पर अपनी मा के साथ अन्याय कर रहे हो सच कहो क्या तुम्हें कभी अपनी मा याद नहीं आती एक बात कहूँ नाराज मत होना तुम्हारे साथ शादी के बाद तुम्हारी मा से आशिरवाद लेने तुम्हें खींच कर उनके पास ले जाऊंगी अंकिता ने मुस्कुरा कर कहा एक सच मुझसे भी जान लो ना कभी हमारी शादी होगी ना ही तुम्हारे सपने सच होंगे तुमने तो मेरी सोच पर बहुत चोड़ पहुचाई है अंकिता अपनी सोच को बदल पाना आसान नहीं है इसलिए कहता हूँ मुझे छोड़ दो हमारा मिलन असंभव है सौरी हमारी डिक्शनरी में असंभव शब्द है ही नहीं तुम्हें भी हमारी बात माननी ही होगी अब तो ये अंकिता तुम्हारी बन चुकी है अर्पित मेरी इच्छा के विरुध मुझे कोई काम नहीं करा सकता यकीन से अर्पित ने कहा ये बात तो समय आने पर ही पता लगेगी हमें तो पूरा यकीन है हम तुम्हारी अंकिता जरूर बनेंगे मुस्कुराती अंकिता ने कहा तुम मेरे साथ विवहा के सपने मत देखो मेरा आतीत तुम्हारे पेरेंट्स को कभी स्विकार नहीं होगा हम अपने को भी जानते हैं और अपने पेरेंट्स को भी जानते हैं शादी का फैसला हम दोनों का होगा उसमें उन्हें कोई अतरास कैसे हो सकता है हम दोनों बालिक हैं अपना भला पुरा समझते हैं वैसे भी हमारी पापा मम्मी को अपनी बेटी के निर्ने पर पूरा यकीन रहता है। उनका तो बस आशिरवाद होगा। तुम सपनों की दुनिया में जीती हो अंकिता। मैं भविशे में नहीं अपने अधीत के साथ जीता हूँ। अपने अधीत का काला कंबल कब तक ढोते रहोगे अरपित। अब इसे उतरवा के रहोंगी। ये मेरा वादा है। अब नाटक की तयारी के लिए जा रही हूँ। अंकिता नाटक में अभिने की तयारी पूरे मन से कर रही थी। अंकिता ने अर्पित को नाटक देखने जाने को तयार कर लिया था। नाटक देखने आने के लिए थैंक्स वैसे तुम्हें मेरा एक्टिंग कैसा लगा अर्पित। अंकिता ने धीमे से पूछा। ये तो जानता था तुम अच्छी अभिनेतरी हो। कोई और लड़की तुमसे जादा अच्छा एक्टिंग शायद ही कर पाती। अर्पित ने सच पूछता रह गया। उसकी बातें भुला पाना संभब नहीं था। ये सच था। अंकिता अगर फिल्मों में चाती तो टॉप की हिरोईन होती। वो बिना किसी हिचक के अपने मन की बात साफ साफ कह जाती है। क्या वो सच मुछ अर्पित को चाहने लगी है। अपने पाप के मृत्यू के बाद भी वो उसे अपने साथ ले जाने आई थी। और पापा क्या वो गायर थे। शायद मम्मी को डर था। तलाक मांगने पर वो मम्मी को तलाक नहीं देते। इसलिए मम्मी ने यह रह चुनी होगी। बहुत देर बाद वो सो सका था। फोन की घंटी से उ बहुत बुरी खबर है। अंकिता का सीरियस एक्सिडेंट हो गया है। वो आई सीउ में है। क्या? कैसे? जवाब बिना सुने किसी तरह बधावास अर्पित हॉस्पिटल पहुंचा था। आई सीउ में अंकिता बिहोश थी। माथे पर पट्टी बंधी हुई थी। अर्प लिक्षा उस पर चड़ जाता। उस द्रिश्य की कलपना से अर्पित कांप उठा। डॉक्टर अंकिता कैसी है? वो सीरियस तो नहीं है। एक सांस में अर्पित डॉक्टर सीनह से पूछ बैठा। हैव पेशेंस। तुम तो खुद एक डॉक्टर हो अर्पित। जब तक प बात यात आ रही थी। क्या वो खुद भी उसे नहीं चाहने लगा था। उसका साथ कितना जिवन्त हुआ करता है। अंजाने ही अंकिता उसके जीवन में स्थाई जगह पना चुकी है। स्पस्ट समझ में आ रहा था। अंकिता के बिना जीवन की कलपना भी असंभव है। पूरे दिन बिना खाई पिये अर्पित निश्चल पैठा था। रजत नरेन सागर के कहने पर मुश्किल से एक कप चाय गले से नीचे उतारी थी। सब की समझ में आ गया था। अर्पित का अंकिता के साथ दोस्ती से जादा कुछ और ही रिष्टा बन चुका है। सब अंक अंध डॉक्टर को बुलाया था। अर्पित हाल जानने को आगे बढ़ाया। डॉक्टर अर्पित खत्रे की कोई बात नहीं है। चोट गहरी नहीं थी। सदमे से बेहोश हो गई थी। शी इस फाइन। सीनिय डॉक्टर सीनहा ने आश्वस्त किया। अर्पित और अंकिता के पेरेंट्स को अपना परिचे देते ही अंकिता की मा ने प्यार से कहा। तुम्हें अपना परिचे देने की जरूरत नहीं है अर्पित। अंकिता ने तुम्हारे बारे में सब कुछ बताया है। हम तो तुमसे मिलने आने ही वाले थे। पर आज अचानक आना हो गया। अ तुमने तो मेरी जान ही ले ली थी, पता नहीं क्या-क्या सोच पैठा था, अपनी इस हालत का मतलब जनाब समझ पाए या नहीं, मम्मी कहने को ये जीनियस डॉक्टर है, हार्ट्स पैस्टिस्ट बनने चला है, पर अपने दिल की बात ही नहीं समझता, अंकिता ने मसा किया, अंकिता के पापा ने हस कर कहा, अर्पित तुम मम्मी पापा को अपने कॉलेच की केंटीन में ले जाओ, हमें पता है, मम्मी पापा ने भी कुछ नहीं खाया होगा, मम्मी अर्पित को भी कुछ खिला देना, मम्मी इन जनाब का चेहरा सू क गया है, वरना शहजादे सलीम चुप रहे इस वक्त भी शरारत से बास नहीं आ रही है अर्पित ये मेरी बेटी बड़ी साफ देल की लड़की है इसकी बातों पर नारास तो नहीं होते जी नहीं अंकिता को समझता हूँ धीमे से अर्पित ने कहा रात में अंकिता को डिस्चार्ज कर दिया गया अंकिता और उसके ममी पापा के साथ 5-12 होटल में अर्पित को भी जाना पड़ा अंकिता के पापा की पोजिशन की वजह से उन्हें विशेश सम्मान दिया जा रहा था डिनर के बाद कमरे में पहुँच अंकिता की मम्मी ने अरपित से पूछा अरपित बेटे एक महीने बाद तुम दोनों फाइनल एर पुरा कर लोगे उसके बाद तो बस एक वर्ष के इंटरन्शिप ही करनी है हमारी बेटी तुम्हें बहुच चाहती है क्या तुम उसे अपनी जीवन संगिनी के रूप में स्विकार करोगे अभी मैं इस विशे में कुछ नहीं सोच सका हूँ मैं MS करना चाहता हूँ वैसे शायद आप मेरा अधीद नहीं जानती वरना आप ये प्रस्ताव नहीं रखती संकोच से अरपित ने कहा MS तो अंकिता भी करेगी पर उसके लिए तुम दोनों की शादी बंधन नहीं बनेगी बलकि दोनों साथ साथ पढ़ाई पूरी कर लोगे अंकिता हमें तुम्हारे और तुम्हारे अधीद के बारे में सब कुछ पता चुकी है तुम्हें अपने मन में अधीद से कोई शिकायत नहीं रखनी चाहिए अंकिता के पापा ने गंभीरता से अपनी बात कही हाँ बेटे तुम्हारे साथ जो हुआ दुखत था पर उसे भूलाने में ही समस्तारी है मा ने भी हामी भरी वाह मम्मी पापा ये आप क्या कह रहे हैं अर्पित ने तो पूरी जिंदगी अतीद की काली कमली ओड़े रखने की ठान रखी है अगर उसे उतार दिया तो जिंदगी क्या बेमानी नहीं हो जाएगी क्यों अर्पित ठीक कहा न अंकिता ने सीधा व्यंग किया एक बाद जान लो मेरी बेटी अंकिता जो ठान लेती है उसी पूरा करके ही छोड़ती है मुझे पूरा यकीन है अगर तुम अपने अतीज से छुटकारा पाना चाहते हो तो अंकिता ही उसकी दवा है पापा ने कहा आप लोग बेकार परेशान है अर्पित मेरे लिए भूगा प्यासा पूरे दिन बैठा रहा क्या ये इस बात का प्रमार नहीं है कि जनाब अर्पित भी मुझे बेहर चाहते हैं ये अपने मन की बात नहीं मानने की जिद करता है पर असल में तो हम इसके मन को जानते हैं क्यों अर्पित इस सच को तो स्विकार करोगे या कह दो ये जूट है अंकिता ने सीथी द्रिष्टी अर्पित पर डाल कमभीरता से कहा मानता हूँ अपने मन को नहीं समझ पाया ये तुमसे हार गया अंकिता हाँ तुम्हारी जीत पर मुझे खुशी है तुमने जो सपने देखे अपने अधीद के कारण मुझे उन पर विश्वास नहीं था पर तुमने जो कहा सच कर दिया तुम्हारा आभारी हूँ अंकिता अर्पित के चेहरे पर खुशी की आभा थी अंकिता तेरे अक्सिटेंट की वज़ा से हमें आना पड़ा पर तुने जिसे अपना जीवन साथी के रूप में चुना उसे स्विकार करते बहुत खुशी है हमारा आश्रिवाद हमेशा तुम दोनों के लिए रहेगा पापा ने खुशी से कहा ये हमारा सोभागे है अर्पित कि हमें तुम्हारा जैसा योगे बेटा मिला है हमें अंकिता के चुनाव पर हमेशा यकीन रहा है तुम्हारे साथ हमारा परिवार पून हो गया हमारी अंकिता अब तुम्हारी हुई मम्मी के सजन नैनों में प्यार था अर्पित अब पापा मम्मी का आशिवाद तो चरण सपर्ष करके ले लो या ये भी पताना होगा हस्ते हुए अंकिता ने कहा मम्मी पापा के चरण छुने को जुके अर्पित को पापा ने प्यार से अपने सीने से लगा लिया मम्मी पापा कहते अर्पित के नयन भाराय वर्षों का आफसाद पल भर में तिरोहित हो गया डॉक्टर पुष्पा सकसेना जी की लिखी इस कहानी के सुख़त अंथ के साथ ही मुझे विदा दीजिए फेर आउंगी एक और कहानी के साथ धन्यवाद